हेलो दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करेंगे RSEB JE वाली vacancy, Rajasthan state energy board. यहाँ से डिफरेंट डिफरेंट जो बोर्ड है, जैसे कि आपके RVNL है, JVVNL है, AVVNL है, JDVNL है, RVPNL है। तो अलग-अलग से आपको पता है काफ़ी सारी रिक्रूटमेंट आई है। तो आज हम बात करेंगे पर्टिकुलरली JE civil के बारे में और साथ में AE को भी कंसीडर कर लेंगे। इसके रिगार्डिंग काफ़ी सारी कन्फ्यूजन है ऑलरेडी कि इसमें क्या EXAM PATTERN रहने वाला है। सबसे ज़्यादा मोस्ट कन्फ्यूजन यही है सिलेबस का और EXAM PATTERN का प्रॉब्लम, क्योंकि इन्होंने इस चीज़ को क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया नहीं है। बाद में भी जो सिलेबस चेंज की बातें हुई थी उनको भी यहाँ पे प्रॉपरली नहीं बताया गया है कि जो EXAM PATTERN है वो किस तरह से रहने वाला है। राजस्थान जीके के बारे में क्या है बातें कि वो सही रहेगा या नहीं रहेगा। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखो, मैं आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझा दूंगा बेस्ड ऑन द 2018 junior engineer civil. 2018 में जुलाई के अराउंड इसका एग्जाम हुआ था। उस टाइम का पेपर मैंने देखा हुआ है, मुझे पता है कैसे कैसे क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे गए हैं और मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा कि कैसे क्या बुक्स आपको रीड आउट करनी है। बस वीडियो को एंड तक प्रॉपरली वॉच कीजिएगा आप, ठीक है गाइज। तो ये तो देखो, अभी मैं यहाँ पे एक बेसिक सी चीज़ें यहाँ पे आपको बताता हूँ। ये उन्होंने खुद ने दे रखा है कि 60% वेटेज आपका टेक्निकल का होगा और 40% वेटेज आपका नॉन टेक का होगा, जिसमें नॉन टेक में यहाँ पे reasoning, mathematics, general knowledge and everyday science, Hindi general, English general, ये चीज़ें यहाँ पे आएगी। ये सेम वही पैटर्न है जो 2018 में आया था, उसके अलावा इन्होंने 1% भी चेंज नहीं किया है। रीजनिंग के यहाँ पे इन्होंने टॉपिक्स डाल रखे हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स यहाँ पे सिलेबस में हैं, और मैथमेटिक्स में लिख रखा है इन्होंने सिर्फ 12th लेवल, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, देखो रीजनिंग में आपको कोई भी आप बुक पढ़ जाओ रीजनिंग के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ है ना। मैंने देखो यहाँ पे जो रीजनिंग के जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं IBPS pattern पे, बैंकिंग वाले। तो यहाँ पे पजल टाइप क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो बड़ा क्वेश्चन आएगा, रीजनिंग काफ़ी टफ आने वाली है इसमें, ये बातें आप ध्यान रखना। बिल्कुल बैंक में आपको पता है सबसे ज़्यादा टफ ही रीजनिंग होती है, तो सेम बैंक का जो पेपर होता है उसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे। और पिछली बार तो ऐसे किया था ये लोग, वो मैं आप आगे आपको जब एनालिसिस बताऊंगा वहाँ पे सारी चीज़ें बता दूंगा। और मैथमेटिक्स में यहाँ पे लिख रखा उन्होंने 12th लेवल, कुछ नहीं करना। आर एस अग्रवाल जो बुक आती है उसके आपको सभी एक्सरसाइज पढ़नी है, उसके एग्जाम्पल एग्जाम्पल करके ले जाओ, बहुत है। मैथ ईजी आती है, एकदम बेसिक आती है। टॉपिक्स के बारे में उन्होंने बात नहीं की, लेकिन मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा आगे जिनसे आपको समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आने वाले हैं। General knowledge and everyday science, इसमें देखो सब कुछ आ जाता है। इसमें आपकी इंडियन जीके भी आ गई, इसमें आपकी राजस्थान जीके भी आ गई, और इसी में ही आपकी साइंस वाला पोर्शन भी आ गया और करंट अफेयर भी आ गई। तो सब कुछ है इसमें, ठीक है। इन्होंने सिलेबस को ज़्यादा डिफाइन नहीं किया है, इसमें कुछ भी पूछ सकते हैं वो लोग। हिंदी जनरल ये आपकी 10th लेवल आएगी और इंग्लिश भी 10th लेवल आएगी। हिंदी में आपको कंप्लीट व्याकरण पढ़नी है, कुछ भी नहीं छोड़ना है। सेम काम इंग्लिश में है, सारी टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं।
अब हम बात करते हैं यहाँ पे जो वो बताता हूँ काम की बात है आपकी। तो देखो, पहली बात तो ये है कि यहाँ पे आपकी एग्ज़ाम डेट का भी तक जो फाइनल हो चुका है, एक तरह से ये नोटिस यहाँ पे निकल के आया था जिसमें लिखा हुआ है कि जूनियर इंजीनियर की जो एग्ज़ाम्स है वो आपकी होने वाली है सेकेंड हाफ ऑफ अप्रैल 2021। अभी देखा जाए तो कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि वापस से फॉर्म आएंगे ई डब्ल्यू एस के चक्कर में वगैरह वगैरह चीज़ें। देखो, एग्ज़ाम डेट जो भी हो, अभी के लिए आज वीडियो मैं बना रहा हूँ, तब तक मुझे इसकी बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन है। आने वाले टाइम पे एक्चुअल एग्ज़ाम डेट भी आपको जल्द पता लग जाएगी। ये जो पैटर्न था ये कुछ जगह सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा था, comparison of the distribution of mark old versus new. Even Upen Yadav ने भी डाला था, उन्होंने भी अपने पेज पे, क्योंकि उन्होंने भी आगे बात करके वहाँ पे कंफर्म करवाया था कि हाँ ये होने वाला है। लेकिन अभी तक ऑफिशियली वेबसाइट पे मैंने भी जब इधर उधर जानकारी ली तो उन्होंने बोला हाँ ये सही है पैटर्न, लेकिन स्टिल वेबसाइट पे अपलोड नहीं हुआ है। तो हम जब तक नहीं मान सकते कि यही आएगा जब तक कि वेबसाइट पे ना वो लोग अपडेट कर दे ऑफिशियली। तो इसके बारे में अभी भी एक कन्फ्यूजन है वो बना हुआ है। कुछ भी होगा आपको मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, बट ये चीज़ें अभी तक के लिए क्लियर नहीं है, जिसमें कि हाँ जो जनरल यहाँ पे बताया था कि जो जीके के क्वेश्चन आएंगे वो 20 से 48 कर दिए गए, इसका अभी तक कुछ क्लियर कंफर्मेशन नहीं हुआ है। तो ये होगा या नहीं होगा तो इसके बारे में थोड़ा सा डाउट है। बोल तो बहुत लोग रहे कि होगा होगा, लेकिन जब तक वेबसाइट पे ना आ जाए हम कैसे मान ले, वो वाली प्रॉब्लम है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको पैटर्न में समझा देता हूँ कि जो ओल्ड है, देखो इसमें यदि चेंज होता है तो पैटर्न में चेंज होगा, कंटेंट तो वही रहने वाले हैं, सब्जेक्ट वही रहने वाले हैं, तो मैं उसके बेसिस पे मैं आपको बता देता हूँ। और ये, ये आपको पीडीएफ है, ये जल्द अपलोड हो जाएगी वेबसाइट पे, क्योंकि इन्होंने पिछली बार भी 2018 में भी अपलोड किया था। मेरे पास इसका पेपर था बट अनफॉर्चुनेटली मेरे से डिलीट हो गए डाटा, तो इलेक्ट्रिकल वाला पेपर मुझे मिल गया था, वो मेरी ड्राइव पे पड़ा हुआ था। और ये सिविल वाला पेपर मेरे से पता नहीं कैसे डिलीट हो गया। और ये जो एक बैटेज का भी था वहाँ पे, बैटेज का नहीं सॉरी, कि किस तरह का EXAM PATTERN रहने वाला है, जो मॉक टेस्ट टाइप का होता है ना, तो वो इन्होंने खुद ने वेबसाइट पर अपलोड किया था पिछली बार भी 2018 में, तो तब का मेरे पास डाउनलोड पड़ा हुआ था वो तो। तो उसके मैं आपको वही चीज़ें यहाँ से दिखा के कुछ चीज़ें आपकी क्लियर करवाना चाह रहा हूँ, वो आप समझ लीजिए। प्रोफेशनल नॉलेज मतलब सिविल के आपके 60 क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन 2 नंबर का आएगा तो आपके 120 क्वेश्चन हो गए। 60 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। इसमें क्या होगा कि आपका ये जब पोर्शन खुलेगा ना उसके बाद में आप इसको अटेम्प्ट कर दोगे तभी आप नेक्स्ट पे जा पाओगे, तो वापस नहीं आ पाओगे। समझ गए मेरी बात? तो आपको इसको इस टाइम ड्यूरेशन में ही कंप्लीट, कई बार ऐसा होता है, देखो अब इस चीज़ में वो क्या चेंज कर दो उनके ऊपर है, इस बार वो क्या कर दे वो उनके ऊपर है कि टोटल टाइम ही दे उस हिसाब से।
अब वो हो सकता है टाइम फिक्स कर दे कि आप नॉन टेक्निकल पार्ट में इतना ही टाइम ले सकते हो, तो कुछ भी कर सकते हैं। इस चीज़ का आपको विशेष से ध्यान देना है। रीजनिंग बीस नम-, बीस क्वेश्चन आएंगे बीस ही नंबर के। जो टेक्निकल है उसका मैंने आपको बता दिया कि टेक्निकल में एक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा, नॉन टेक में हर क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा। तो इस तरह से आपके एक सौ बीस क्वेश्चन होंगे जो कि आपके सॉरी एक सौ चालीस क्वेश्चन हो जाएंगे, क्योंकि अस्सी क्वेश्चन यहाँ से और साठ क्वेश्चन आपके वहाँ से, इस तरह से ये एक सौ बीस नंबर के हो गए और ये अस्सी के हो गए। तो इस तरह आपके दो सौ मार्क्स का पेपर बनेगा। पिछली बार मुझे कट ऑफ ज़्यादा याद नहीं है इतना, आ, मुझे एक ये जो देखो जनरल कट ऑफ मुझे बेसिकली याद है कुछ JVVNL वाले बोर्ड की, कि जैसे हाँ कि ये कट ऑफ आपकी रही थी वो रही थी अराउंड मतलब आपकी एक सौ बीस के आसपास रही थी जनरल की, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, मैं एक बेसिक डाटा दे रहा हूँ। और रिजर्व कैंडिडेट की रही थी एक सौ पाँच के आसपास। और इनमें भी यदि आप देखो तो जहाँ से वैकेंसी कम थी वहाँ से लोगों ने कम फॉर्म भरा, जहाँ से ज़्यादा थी वहाँ से ज़्यादा भीड़ चली गई थी, तो उन बोर्डों से काफ़ी कम कट ऑफ गई थी, जैसे अजमेर वगैरह से। तो वो डाटा मुझे मिलेगा तो मैं वापस अपलोड कर दूँगा। और ये देखो यहाँ पे कि साइंस वाला ये पोर्शन है, देन आपके हिंदी के चौदह क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश के चौदह आएंगे और मैथमेटिक्स के बारह आएंगे, ठीक है। रीजनिंग में टेन ट्वेंटी क्वेश्चंस को इन्होंने किस तरह से कर रखा था, पिछली बार एक पजल दे रखी थी, उसके बेसिस पे पांच क्वेश्चन दे दिए, तो आप पूरी वो पजल को करोगे तभी आप उन पांच क्वेश्चनों को कर पाओगे। ऐसे उन्होंने तीन चार चार क्वेश्चन दे दिए, उसी में पेपर हो गया पूरा। तो देखो रीजनिंग काफ़ी टफ रहेगी इसकी, मैं आपको अगेन बोल रहा हूँ। हिंदी एकदम ईजी आएगी, आप कोई भी बुक उठा के पढ़ लोगे ना आपका काम हो जाएगा। इंग्लिश भी एकदम बेसिक बेसिक क्वेश्चंस पूछते हैं, मैथमेटिक्स भी एकदम बेसिक आएगी। बस यहाँ पे जो जीके वाला पार्ट है एक तो इस पर आपको मेहनत करनी है, ये काफ़ी टफ आ जाता है क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा और रीजनिंग वाला भी टफ रहेगा। टेक्निकल में पार्ट एकदम बेसिक रहेगा, सिंपल आप जो आपके नोट्स वगैरह बेसिक चीज़ें पढ़ के जाओगे काम हो जाएगा। एक चीज़ और इम्पोर्टेंट, यहाँ पे चार की बजाय यहाँ पे ऑप्शन आएंगे आपके पाँच बैंक पैटर्न में। बाकी जगह आपके क्या होता है ए बी सी और डी, चार ऑप्शन होते हैं, यहाँ पे ई और होगा आपके पाँच पाँच ऑप्शन। तो ये आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम करने वाला है। अब मैं आपको कुछ चीज़ें दिखा रहा हूँ जो कि इन्होंने खुद ने डाला था। यहाँ पे नेगेटिव आपकी आपको पता रहेगा कि ये वन बाई फोर रहने वाली है। देखो ये सैम्पल पेपर है जिस तरह से आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। और मैंने यहाँ पे एक इलेक्ट्रिकल का पेपर भी डाला हुआ है, एक मिनट दिखा देता हूँ आपको। ये रहा JVVNL इलेक्ट्रिक, आप डेट भी पढ़ सकते हो तेईस आठ दो हज़ार अठारह, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप इनके पाँच पाँच क्वेश्चन है। अब इसमें आपके पता है कौन सा वाला काम की चीज़ है, यहाँ पे जो मैं आपको जीएस वाला दूंगा ना वो आप एक बार देख लेना, तो आपको पूरा जो जी नॉन टेक का पार्ट है ना उसका आइडिया लग जाएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन इन्होंने पूछे थे। समझ गए आप मेरी बात? तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। हाँ ये रहे, ये देखो राजस्थान में कुल ज़िलों की संख्या कितनी है, ये इस तरह से यहाँ पे, ठीक है। और प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे ये देखो, सॉरी, राजस्थान का सबसे बड़ा शहर, पाँच ऑप्शन दिख रहे हैं आपको। कुल उद्यानों की संख्या कितनी है, राजकीय पुष्प क्या है। ये देखो आप, सिंपल एक मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो आपको इससे थोड़ा सा पैटर्न का आइडिया लग जाएगा, क्योंकि नॉन टेक तो सबका सेम होने वाला है। ये देखो इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। ये मेरे पास पेपर भी हिंदी में, इसका इंग्लिश भी कुछ मुझे मैंने खूब सर्च कर लिया, मुझे कुछ और डाटा मिल नहीं रहा है, तो आपके पास जो है यही है फिलहाल के लिए। और ये देखो एवरेज का क्वेश्चन है, एकदम बेसिक क्वेश्चन। ये देखो आप इस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं, आप एकदम इनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा पूरा। मैं आपको अभी बुक्स बताऊंगा कि कैसे आपको क्या करना है, ठीक है गाइज। सो हाँ देखो आगे भी मैंने अभी ये पैटर्न आपको बताया, इसमें देख लो आप क्वेश्चंस कैसे रहने वाले हैं। सैम्पल पेपर यहाँ से, ये वैसे ही हो सकता है ये 2018 का, इस बार का भी ये लोग जल्दी कुछ दिन में वेबसाइट पर अपलोड कर दे, क्योंकि एग्जाम ही आने वाला है। देखो आप सिविल वाला भी देख लो आप, तो यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है the load on beam is की tensile stress in the concrete below the neutral axis, marble is an example of which rock. ठीक है, तो आपको भी ये आंसर्स पता है। ओके, तो सिविल में आपको क्या करना है, मैं बुक्स साथ साथ बताता जाता हूँ आपको वन बाई वन। आपको सबसे पहले आपके जो भी नोट्स हैं उनको पढ़ लो, प्लस एक बुक आती है गुप्ता करके, सबके पास होगी ऑलरेडी, बस वो लगानी है। प्लस एक हैंडबुक आपके पास जो भी है, सिविल बूस्टर ले लो, सबसे बढ़िया है, या फिर मेडिजी की हो तो वो आप, यदि आपके पास ऑलरेडी है तो वो ठीक है, कोई भी पब्लिकेशन की हो, मेडिजी की हो, जीकेपी हो, कोई भी हो, नहीं है तो आप बूस्टर देख लेना, ठीक है। तो सिविल में मैंने एक चीज़ नोटिस की है, क्वेश्चंस काफ़ी ईजी ईजी आए थे पिछली बार, मैंने पेपर देखा है, तो आप आपके नोट्स अच्छे से पढ़ जाओ और गुप्ता भी लगा जाओगे ना, इनफ है। तो सिविल में पेपर बहुत ईजी रहने वाला है, किसी भी बुक से आपको क्वेश्चन मैच नहीं खाएंगे, पाँच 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 आंसर आपको भी पता है किसी बुक में नहीं है, तो पेपर ये खुद बनाते हैं लोग। क्वेश्चंस बहुत बेसिक रहने वाले हैं, ज़्यादा टफ नहीं आएगा पेपर सिविल का, ये बात आप देख लेना। क्वेश्चंस बेसिक बेसिक आएंगे और छोटे छोटे कुछ न्यूमेरिकल्स भी हो सकते हैं। नेगेटिव वन बाई फोर आपको बता ही दिया था मैंने, तो क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं रहने वाले, आप बेसिक क्वेश्चन आएंगे, टेंशन ना लीजिएगा। आप बस आपके कंसेप्ट क्लियर है दिए आपके, तो आप आराम से सिविल का पोर्शन इजीली अटेम्प्ट कर ले जाओगे। टाइम बचा नहीं है, दुनिया भर की बुक बताने में कोई फ़ायदा नहीं है। अप्रैल में एग्जाम जो आपने अब तक पढ़ लिया ना, वही आपके काम आने वाला है। बस मैं आपके कुछ बेसिक डाउट्स है वो यहाँ पे दूर करने वाला हूँ। नेक्स्ट हम आते हैं यहाँ पे रीजनिंग पे और मेंटल एबिलिटी पे। मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक आपका बड़ा क्वेश्चन आएगा, उसके बेसिस पे क्वेश्चंस होंगे यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जैसे वन और टू का इन्होंने एक कंबाइंड क्वेश्चन कर दिया इसके बेसिस पे, तो इस तरह से है।
अब इसमें क्या एक पजल्स वाला आता है, सेटिंग अरेंजमेंट बहुत बेकार आता है इनका, मैंने देखे क्वेश्चंस। देखो आप इन क्वेश्चन को पढ़ो कि ये इसके बाद है, ये इसके बाद है, तो उसके बाद कौन सा होगा, समझ रहे हो। तो रीजनिंग का जो पैटर्न क्वेश्चन होंगे ना वो काफ़ी लेंदी होंगे, थोड़ा सा आपको टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन आएंगे, तो रीजनिंग में थोड़ी सी मेहनत कर लीजिएगा, ठीक है। सिलेबस रीजनिंग का तो इन्होंने लिख भी रखा है, टॉपिकों के नाम जो आपको मैंने स्टार्टिंग पे दिखाए थे। नेक्स्ट और सॉरी बुक मैंने बताई नहीं, तो रीजनिंग के लिए आपको देखो बुक कोई भी हो आपके पास एक्स वाई जेड, वो बुक से आप पढ़ लीजिएगा। बेटर होगा कि आप बैंकिंग वाली कोई बुक होगी ना आपके पास और उसमें उन टॉपिकों की वहाँ से आप कर लेना, क्योंकि बैंकिंग पैटर्न आता है, आई बी पी एस आपकी एग्जाम लेने वाला है, ठीक है। तो रीजनिंग का इस तरह से करना है आपको, कोई भी बैंक वाली बुक देख लेना। General knowledge and everyday science, अब इसमें देखो Kumbh Mela is held in every year after year, मतलब कितने सालों में लगता है, ठीक है। इस तरह से ये बेसिक क्वेश्चन से यहाँ पे इन्होंने दे रखे हैं। अब देखो इसमें काफ़ी सारा टॉपिक है आपके, इसमें आपकी इंडियन जीके भी आ जाती है, इसमें आपकी राजस्थान जीके भी आ जाती है। तो देखो मैं आपको सिंपल से बता रहा हूँ, एक पतली सी बुक आती है मनोहर पांडे नाम से, ये आती है इंडियन जीके के लिए, इससे तो आप जीके पार्शन पढ़ जाना, इंडिया वाला, साइंस भी इसमें कवर हो जाएगी। टाइम ज़्यादा है नहीं कि आपको डिटेल में मैं आपको बोलूँ कि आप क्राउन पढ़ लो, आप लूसेंट पढ़ लीजिए, आप किरण पढ़ लीजिए, तो इतना टाइम तो है नहीं है। हालांकि वो बुक बेस्ट है बट टाइम नहीं है, तो आप बस इतना पढ़ लो काफ़ी है। राजस्थान जीके के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप ना उत्कर्ष क्लासेस नाम से एक कोचिंग है, उसके आप नोट्स पढ़ लीजिए, या फिर एक है आपकी यहाँ पे नाम मुझे याद नहीं आ रहा अभी इसका, तो उसके भी मैंने नोट्स डाले हुए हैं, तो उसके आप नोट्स पढ़ सकते हो। दोनों में से किसी भी कोचिंग के आप नोट्स यहाँ पे रीड आउट कर लेना, ठीक है। प्लस आपको क्या करना है कि एक बुक आती है दिशा पब्लिकेशन की, राजस्थान जीके की प्रीवियस ईयर है, उसमें आज तक के सारे, यदि राजस्थान जीके का वेटेज बढ़ता है तो आपको वो पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। तो आप प्लस आप बुक कर जाना, ठीक है। तो इस तरह से आप चलोगे ना तो आपका काम हो जाएगा। तो इतना ही इसमें काफ़ी है, ज़्यादा आपको डिटेल में जाने की ज़रूरत है नहीं। हिंदी जनरल, अब आप इसमें बेसिक क्वेश्चन आएंगे, एकदम बेसिक एनी बुक। आप इसमें देखो एक बुक आती है राघव प्रकाश, यदि मैं आपको अच्छी बुक बताऊं तो वो पढ़ सकते हो। एक अरिहंत की बुक आती है, एक किरण की बुक आती है, ठीक है। इनमें से आप कोई भी ले लो, एक्स वाई जेड, सारी ही अच्छी है। एक आर बी डी की आती है, आर बी डी वाली भी अच्छी है, ठीक है। तो इनमें से आपके पास जो भी बुक है किसी से भी हिंदी पढ़ लो, हिंदी एकदम बेसिक ग्रामर आने वाली है, तो इस तरह का हिंदी का पैटर्न रहेगा। इंग्लिश, इंग्लिश में आपको बात करूँ तो वैसे अच्छी बुक आती है, एक तो नीतू सिंह की आती है, ये के डी कैंपस वाली मैडम है उनकी। एक यहाँ पे सी बी एच पब्लिकेशन की भी ठीक ठाक बुक आती है, और उसके बाद आप देखा जाए तो अरिहंत की आती है, अरिहंत इंग्लिश वाली। तो आप किसी भी बुक से एक्स वाई जेड पढ़ लोगे ना तो आपका काम हो जाएगा। या फिर आप एक गोपाल वर्मा सर हैं, जो करियर पढ़ाते हैं उनका जो नोट्स आपको अरेंज हो जाए तो आप उनसे पढ़ लेना, उनके नोट्स भी काफ़ी अच्छे हैं। और क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए अगेन आपको कोई भी बुक आप देख लेना जहाँ पे क्वेश्चंस मिल जाए, आप बेसिक बेसिक क्वेश्चन कर लेना, ज़्यादा लेवल के नहीं आएंगे क्वेश्चन। मैथमेटिक्स में मैंने आपको अगेन बता, पहले भी बता दिया था, पेपर इजी आता है मैथमेटिक्स का, तो बेसिक क्वेश्चन आएंगे। R S Agarwal is the best book for, so ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे जो मैंने आपको बताई है, और आई होप ये सब समझ में आ गया होगा आपका। अब मैं कुछ चीज़ों को यहाँ पे आपको डायरेक्टली बताऊँ जो अभी ऑफिशियल कंफर्म नहीं हुई, लेकिन मैंने आपको तरीका बता दिया कि आपको कैसे उन चीज़ों को आप कर सकते हो इम्प्लीमेंट कैसे इस एग्जाम में। तो आपको जो चीज़ें मुझे पता थी मैंने यहाँ पे वीडियो में आपको बताई है, तो अब इसकी मदद से आप सारी चीज़ें कर सकते हो। बाकी आ, जैसे भी कुछ हो पाएगा, मुझे कुछ भी इसके बारे में पता लगेगा, मैं आपको कंटिन्यूसली टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा सारी चीज़ें वन बाई वन। टेलीग्राम पे आप बने रहिए, उसकी लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिलेगी आपको। और चैनल को लाइक सब्सक्राइब वीडियो को शेयर कर दीजिएगा बस, आपको पसंद आया डाटा तो। थैंक यू। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आपका कोई भी डाउट्स वगैरह है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो मुझे, टेलीग्राम और फेसबुक पे भी मैसेज करके पूछ सकते हो, ईमेल आईडी पे भी मेल कर सकते हो, आपको जहाँ भी कन्वीनियंस हो सबकी लिंक मिलेगी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। Thank you.